हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ONLINE PATHSHALA में। आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, प्रसिद्ध भीमबेटका की गुफाएँ किस स्थान पर स्थित हैं? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है भोपाल। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के निकट स्थित हैं भीमबेटका की गुफाएँ। अगर हम भीमबेटका की गुफाओं की बात करें तो ये एक ऐसी गुफाएँ हैं जहाँ पर जो प्राग ऐतिहासिक काल की यहाँ पर चित्रकारी की गई है आदि मानवों द्वारा, और यहाँ पर उनके द्वारा शैल चित्रों का निर्माण किया गया है। जो भीमबेटका की गुफाएँ हैं इन्हें 2003 में विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किन शासकों ने सर्वप्रथम शीशे के सिक्के जारी किए थे? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है सातवाहन शासक। सातवाहन शासकों द्वारा सर्वप्रथम शीशे के सिक्के जारी करने का उल्लेख है। अगर हम सातवाहन शासकों की बात करें तो जो सातवाहन जो राजवंश था उसके संस्थापक थे सिमुक, और इनका जो समय काल था वो था 100 ईस्वी पूर्व, यानी 100 बीसी से पूर्व का ये शासनकाल था सातवाहन शासकों का। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त द्वितीय ने किस वंश के शासक को परास्त कर विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है शक शासक। चंद्रगुप्त द्वितीय यानी जिन्हें चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी कहा जाता है, वो समुद्रगुप्त के पुत्र थे और उन्होंने शक शासक रुद्रसेन तृतीय को हराया था और उसके बाद उन्होंने विक्रमादित्य की जो उपाधि थी वो धारण की थी। अगला क्वेश्चन है, अश्वघोष किस शासक के दरबारी कवि थे? चार ऑप्शन है आपके पास, सही उत्तर है कनिष्क। कनिष्क कुणा जो कुषाण शासक थे कनिष्क, उनके दरबार में दरबारी कवि थे अश्वघोष। अगर हम बात करें कनिष्क की, जो कि कुषाण शासक थे, उन्होंने ही जो शक संवत था वो प्रारंभ किया था। और अगर हम बात करें शक संवत की तो शक संवत प्रारंभ हुआ था अट्ठावन ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के सुकरात के नाम से किसे जाना जाता है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है महादेव गोविंद रानाडे। महाराष्ट्र के सुकरात के नाम से जाना जाता है महादेव गोविंद रानाडे को। ये वहाँ पर समाज सुधारक थे और इन्होंने पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना भी की थी महादेव गोविंद रानाडे ने। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के स्थापना कब हुई थी? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है 1920। 1920 में हुई थी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना और इसके जो संस्थापक थे वो थे मानवेंद्र नाथ। इसी दौरान एक दूसरी पार्टी की स्थापना भी हुई थी जिसका नाम था स्वराज पार्टी। इसकी स्थापना हुई थी तेईस, उन्नीस सौ तेईस को।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिला, जो पहली महिला अध्यक्ष वो कौन थी? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू जो कि 1925 का जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सम्मेलन हुआ था कानपुर में, उसमें ये अध्यक्ष थी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष भी थी सरोजनी नायडू। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन ग्रंथ संगम साहित्य किस भाषा में वर्णित है? जो संगम साहित्य लिखा गया है उसकी भाषा क्या है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है तमिल। तमिल भाषा में लिखा गया है संगम साहित्य, ये प्राचीन साहित्य है। और जो अगर इसके समयकाल की बात करें तो 400 ईसा पूर्व इसका निर्माण किया गया था। और इस जो संगम साहित्य है इसमें चोल, चेर और पांड्य शासकों का वर्णन है। मुख्य रूप से ये दक्षिण भारत के राजवंश थे। अगला क्वेश्चन है, बराबर की गुफाओं का निर्माण किस शासक द्वारा करवाया गया था? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है अशोक। अशोक ने किया था बराबर की गुफाओं का निर्माण। ये गुफाएं स्थित हैं बिहार में और ये मुख्य रूप से चार गुफाएं हैं। अगर गुफाओं की बात करें तो इनमें है सुदामा, कर्ण, चौपड़ और विश्व झोपड़ी। तो इसमें जो विश्व झोपड़ी है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, अखिल भारतीय अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किस वर्ष हुआ? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है 1936। 1936 में हुआ था अखिल भारतीय किसान सभा का गठन और इसके जो अध्यक्ष थे वो थे सहजानंद सरस्वती। अगला क्वेश्चन है, बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित आनंद मठ में किस विद्रोह का वर्णन किया गया है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है सन्यासी विद्रोह। सन्यासी विद्रोह के प्रारंभ का समय था लगभग 1770 के करीब सन्यासी विद्रोह प्रारंभ हुआ था और बंकिम चंद्र चटर्जी ने एक उपन्यास लिखा आनंद मठ, तो उसमें सन्यासी विद्रोह का वर्णन किया है। अगला क्वेश्चन है, किस तिथि को क्रिप्स मिशन की शुरुआत हुई थी? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है 23 मार्च 1942। क्रिप्स मिशन की शुरुआत हुई थी 23 मार्च 1942 का ये समय था भारत छोड़ो आंदोलन का। अगला क्वेश्चन है, किसकी जांच हेतु हंटर आयोग का गठन किया गया था? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है जलियांवाला बाग हत्याकांड, जो 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था पंजाब में, तो इसकी जांच के लिए हंटर आयोग का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन है, गदर पार्टी की स्थापना किस तिथि को हुई थी? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है नवंबर 1913। नवंबर 1913 में सैन फ्रांसिस्को जो एक शहर है यूएसए का, वहाँ पर हुई थी गदर पार्टी की स्थापना और इसके संस्थापक थे लाला हरदयाल। और जो गदर पार्टी थी तो इसके जो पहले अध्यक्ष बनाया गया था, संस्थापक तो लाला हरदयाल थे, लेकिन इसके पहले अध्यक्ष थे सोहन सिंह भाकना। अगला क्वेश्चन है, तिरुपति बालाजी मंदिर किस हिंदू देवता को समर्पित है? चार ऑप्शन आपके पास, सही उत्तर है विष्णु। जो तिरुपति बालाजी मंदिर है, ये मंदिर स्थित है आंध्र प्रदेश की तिरुमाला पर्वत श्रेणी पर और यहाँ पर भगवान विष्णु के वेंकटेश्वर रूप की पूजा की जाती है। इसे वेंकटेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। ये आंध्र प्रदेश में स्थित है और अगर इसके मंदिर निर्माण शैली की बात करें तो ये द्रविड़ शैली में निर्मित है और जो ये द्रविड़ शैली है, मंदिर निर्माण शैली है द्रविड़ शैली, ये दक्षिण भारत के मंदिरों की निर्माण शैली है और उत्तर भारत के जो मंदिर निर्माण शैली है वो है नागर शैली।